सब्सक्राइब कीजिए वैदिक ज्योतिष चैनल को और साथ ही बेल आइकन भी दबा दें ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय संतोषी माँ। दोस्तों, स्वागत है आपका वैदिक ज्योतिष में। जानते हैं आज क्या कहती है आपकी राशियाँ, कैसा रहेगा आपका दिन। शुरुआत करते हैं आज के सुविचार से।
गुरु और समुद्र दोनों ही गहरे हैं, पर दोनों की गहराई में एक फर्क है। समुद्र की गहराई में इंसान डूब जाता है और गुरु की गहराई में इंसान उभर जाता है। बोलकर नहीं, करके दिखाओ दोस्तों, क्योंकि लोग सुनना नहीं देखना ज्यादा पसंद करते हैं। शिक्षक और सड़क दोनों एक जैसे होते हैं, खुद जहाँ है वहीं पर रहते हैं, मगर दूसरों को उनकी मंजिल तक पहुँचा ही देते हैं। Aaj Ka Panchang पच्चीस दिसंबर दो हज़ार तेईस, दिन सोमवार, मार्गशीर्ष मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि सुबह पाँच बजकर छियालीस मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत पूर्णिमा तिथि प्रारंभ हो जाएगी। रोहिणी नामक नक्षत्र रात्रि नौ बजकर उनतालीस मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत मृगशीर्षा नामक नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगी। आज का राहु काल अर्थात दिन का सबसे अशुभ समय सुबह आठ बजकर अट्ठाईस मिनट से नौ बजकर अड़तालीस मिनट तक रहेगा। अर्थात दिन का सबसे शुभ समय दोपहर बारह बजकर छह मिनट से बारह बजकर पचास मिनट तक रहेगा। आज चंद्रमा वृषभ राशि पर संचार करेगी और आज सूर्य धनु राशि पर रहेंगी। तुला राशि पच्चीस दिसंबर दो हज़ार तेईस, दिन सोमवार। यह सही समय है जबकि आपको अपनी व्यस्त दिनचर्या से समय निकालकर अपने आसपास की स्थितियों और अपनी स्थिति को ध्यान से समझना है। आप अपने विभिन्न कर्तव्यों को पूरा करने के लिए बहुत भाग दौड़ करते रहे हैं। अब आप अपनी क्षमता भर इन्हें अब आप अपनी क्षमता भर इन्हें पूरा कर चुके हैं। अब आराम से बैठकर अपने प्रयासों और मेहनत का आनंद उठाने का समय है। आज आपको कई बैठकों में बुलाया जा सकता है। व्यापारिक सौदे को आपकी इनपुट या विचार विमर्श की आवश्यकता होगी। अपने पति पत्नी या साथी से राय जरूर लें। अभी स्वास्थ्य संबंधित मुद्दे आपकी प्राथमिकता है। हाल ही में हुए किसी झटके जैसे आर्थिक हानि से आपको तनाव हो सकता है। बुराइयों से बचें और खुद की देखभाल करने का प्रयास करें और ध्यान या यात्रा के माध्यम से अन्य विकल्पों को तलाशें। इससे आपको जीवन में नया दृष्टिकोण मिलेगा। अगर अकेला महसूस कर रहे हैं तो अपने प्रियजनों से मिलें। कोई रिश्तेदार इस समय उम्मीद से अधिक आपकी मदद करेगा। वित्तीय योजना और रणनीति के लिए यह बिल्कुल उपयुक्त दिन है। इस समय आप अपने ज्ञान का पूरा प्रयोग कर रहे हैं। ऐसे विषयों के बारे में बातचीत खोलने का भी यह एक अच्छा समय है। आज आप बड़े पैमाने पर आर्थिक मुद्दों को भी संभालेंगे। दोस्त, प्यार या मनोरंजन सब प्यार से ही संभव है, लेकिन इन सब से आप खुशियां प्राप्त कर सकती हैं। याद रखिए कि खुशी कभी साझा करने से कम नहीं होती, इसीलिए दूसरों से अपने दिल की बात करने से पीछे नहीं हटे।
यात्रा आपके लिए थकाऊ और तनावपूर्ण साबित हो सकती है। आज आप आसानी से पैसे इकट्ठा कर सकते हैं। लोगों को दिए पुराने कर्ज वापस मिल सकते हैं या फिर किसी नई परियोजना पर लगाने के लिए धन अर्जित कर सकते हैं। जीवन साथी जिंदगी में बदलाव लाने में मदद करेगा। खुद को एक जिंदादिली और गर्मजोशी से भरा इंसान बनाए जो जिंदगी की राह अपनी मेहनत और काम से बनता है। साथ ही इस राह में आने वाले गड्ढों और दिक्कतों से दिल छोटा ना करे। आज आपकी मुस्कान बेनामी और हंसी में वो खनक नहीं है, दिल धड़कने में आनाकानी कर रहा है क्योंकि आप किसी खास के साथ की कमी महसूस कर रहे हैं। आपको अपने घर के छोटे सदस्यों के साथ वक्त बिताना सीखना चाहिए। अगर आप ऐसा नहीं करते तो आप घर में अच्छा माहौल बनाने में कामयाब नहीं हो पाएंगे। उबाऊ होती शादीशुदा जिंदगी के लिए कुछ रोमांचक ढूंढने की जरूरत है। मुश्किलों के दिन अब खत्म हो गए हैं। अब आपको अपने जीवन को नई दिशा देने के बारे में विचार करना चाहिए। कोई सरकारी मामला अटका हुआ है तो उसके सुलझने की संभावना है। रचनात्मक और मनचाहे काम के लिए जरूर समय निकालें। इससे आपको मानसिक सुकून मिलेगा और रिलैक्स महसूस करेंगे। घर के रखरखाव संबंधित गतिविधियों पर भी समय व्यतीत होगा। सावधानियां। आर्थिक स्थिति सामान्य ही रहेगी। कुछ ऐसे खर्चे सामने आएंगे कि जिन पर कटौती करना भी संभव नहीं होगा। आज अपनी किसी योजना को क्रियान्वित करने के लिए असमंजस्य की स्थिति रहेगी। विरोधियों की गतिविधियों को भी नजरअंदाज ना करें। बात करते हैं लव लाइफ की। आज आप एक नया संबंध बना सकते हैं। आप इसके बारे में काफी गंभीर रहेंगे और संभावना है कि यह लंबा चलेगा। आपका कोई खास आपको काफी प्यार करेगा और आप भी उससे प्यार करेंगे। हालांकि परिवार के बीच में आने के कारण कुछ समस्याएं हो सकती है। इसके साथ साथ कुछ अन्य अप्रत्याशित परिस्थितियां भी इस संबंध की गहराई को परखने के लिए सामने आएगी। ऐसे व्यक्ति से अपने रहस्यों को शेयर करें जिन पर आप विश्वास करते हैं। अपने सामाजिक सर्कल से बाहर निकलकर कुछ नया ट्राई करें। उद्देश्य की सच्ची भावना को प्राप्त करके आपकी चिंताएं कम हो जाएगी। ध्यान करने से आप अपने सपनों और जुड़ सकते हैं। यदि आप अभी अकेले हैं तो कोई खास व्यक्ति जल्द ही आपके जीवन में प्रवेश कर सकता है। आप दूसरों की जरूरतों और इच्छाओं के अनुरूप काम करेंगे। वित्तीय निवेश की योजना बनाएं, अपने लक्ष्य की तरफ बढ़ें और अपने प्यार के रिश्ते को और भी मजबूत बनाएं। संचार और वार्तालाप इस समय आपके लिए सकारात्मक और आकर्षक है, इसीलिए इसका फायदा उठाएं। दोस्ताना रिश्ते, रोमांटिक अफेयर्स और शारीरिक सुख अभी आपकी प्राथमिकता है। अपने विचारों और दिल की बातों को दबाएं नहीं, अपितु अपने साथी को अपनी बात स्पष्टता से बता सकते हैं। बात करते हैं करियर की।
आज आप कोई अप्रत्याशित या अनर्जित आय प्राप्त करेंगे। किसी चीज का अंत या कोई अजीब दिक्कत अभी आप पर हावी हो सकता है, जिससे आपकी योजनाओं पर मनोबल में बाधा आएगी। लक्ष्यों पर अपने ध्यान को केंद्रित करने के लिए समय निकालें। शोध करें या अपनी उस चिंता को दूसरों से शेयर करें जो आपको परेशान कर रही है। बुजुर्गों और जोखिम भरे निर्णयों को नजरअंदाज करें। एक बदलाव जैसे किसी नए परिवेश में स्थानांतरण की भी संभावना है। इस समय आप अपने आसपास के लोगों पर अधिक ध्यान दे रहे हैं और अधिक सहज महसूस कर रहे हैं। आज आपको कुछ अप्रत्याशित वित्तीय योजना बनाने की भी संभावना है। अभी उन निजी बातों को निजी ही रखें जिन्हें आप किसी से भी बांटना नहीं चाहते और आपकी असुरक्षा को किसी अन्य के साथ साझा ना करें। व्यवसाय से संबंधित लोगों को कुछ विचार करने की आवश्यकता हो सकती है। याद रखें, खुशियां साझा करने से भी कम नहीं होती। आज आतिथ्य परोपकारी गतिविधियों में काम कर रहे लोगों के लिए एक विशेष दिन है। आज आपके विद्रोही आज आपके विद्रोही भी आपके सामने झुकेंगे। सफलता आपके पास आएगी। आप किसी भी दबाव में या जल्दबाजी में कोई निर्णय ना लें जिससे आपको कोई नुकसान हो। आय के अधिक स्रोतों को प्राप्त करने के लिए प्रयासरत हैं तो आज आप भाग्यशाली हो सकती हैं। बात करते हैं सेहत की। आपकी ऊर्जा आपको काफी उत्साही मनोवृत्ति में रखेगी। आप पिछले कुछ समय से व्यायाम का अभ्यास नहीं कर पा रहे थे और इस कारण काफी बेचैन महसूस कर रहे थे। वही सब शुरू करने के लिए काफी अच्छा दिन है। आप श्वासों को अपनी जीवन शैली का एक अंग बनाना चाहते हैं और आज आप इसके लिए प्रयास शुरू करेंगे। व्यायाम करते हुए सही तरीके का पालन करना बहुत जरूरी है, नहीं तो आपको छोटी मोटी चोट लग सकती है। आज का उपाय, आज आप शिवलिंग पर जल में तिल मिलाकर चढ़ाएं, शुभ रहेगा।
दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहें। आपका दिन शुभ हो।